नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. nitish kumar को कांग्रेस पार्टी और कुछ दूसरे विपक्षी दलों ने उनकी हैसियत बता दी। 12 जून को पटना में होने वाली विपक्षी दलों की बैठक स्थगित हो गई। नई तारीख आई है 23 जून। इस तारीख को भी होगी बैठक या नहीं होगी, ये आज कम से कम निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। अब आप देखिए इस पूरे मामले में खेल क्या हुआ है। nitish kumar 22 मई को मिले मल्लिकार्जुन खड़गे, जो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और rahul gandhi से कहा कि बाकी विपक्षी दलों से बात कर रहे हैं और उनको मना लिया जाएगा बैठक के लिए। nitish kumar इस बीच में किसी नए दल को ऐसे नहीं जोड़ पाए हैं जो पहले से कांग्रेस के साथ न रहा। जो दो दल हैं जो आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं, कांग्रेस को लेकर जिनके मन में उहापोह रहता है या उनके खिलाफ हैं, अपने अपने राज्यों में कांग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ते हैं, कांग्रेस मुख्य प्रतिद्वंदी के रूप में दिखती है, उनके बारे में अभी तक कुछ स्पष्ट नहीं है। ये दो दल हैं, टीएमसी पश्चिम बंगाल की, ममता बनर्जी ने इस बात के संकेत दिए थे कि वो अपने किसी प्रतिनिधि को भेजेंगी। आम आदमी पार्टी अभी तक तय नहीं कर पाई। आम आदमी पार्टी की स्थिति यह है कि उसके लिए प्राथमिकता बन गया है दिल्ली की सेवाओं पर जो अध्यादेश आया है केंद्र सरकार का, संसद में उसको रोकने की कोशिश। कांग्रेस पार्टी ने अभी आम आदमी पार्टी को इस मुद्दे पर समर्थन देने की घोषणा नहीं की है और इसकी उम्मीद जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं कम होती जा रही है। ऐसी चर्चा है कि डीएमके ने हाँ करने के बाद फिर ये तय किया है कि डीएमके इस मुद्दे पर सदन से बहिर्गमन करेगी, किसी के पक्ष में या विरोध में वोट नहीं देगी। तो इसके बाद क्या आम आदमी पार्टी कांग्रेस के साथ बैठेगी, विपक्षी एकता में बातचीत करेगी, इसके बारे में कोई स्पष्टता नहीं है। लेकिन पहले तारीख की बात पर आते हैं। 12 जून की तारीख जब 22 मई को मिले थे तब उन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे और rahul gandhi से कहा था कि एक दो दिन में तारीख और वेन्यू तय करके उसकी घोषणा कर दी जाएगी। 6 दिन बाद पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने कहा कि 12 जून को पटना में होगी बैठक। अब इससे कई राजनीतिक दल सहमत नहीं थे इस तारीख से। कांग्रेस पार्टी ने पहले कहा कि इस तारीख को हमारे लिए मुश्किल होगा, फिर डीएमके ने कहा कि तारीख बदल दीजिए। उनसे कहा गया कि भाई अगर इस तरह से तारीख बदलेंगे तो हर तारीख पर किसी न किसी को एतराज़ होगा। तो डीएमके ने कहा कि ठीक है, फिर हमारी ओर से कनिमोझी जाएंगी, यानी एमके स्टालिन नहीं आएंगे।
उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जयराम रमेश ने ये कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष 12 जून को पटना की बैठक के लिए उपलब्ध नहीं है। rahul gandhi जो 10 जून को आने वाले थे अमेरिका से लौटकर, अब नहीं आ रहे हैं। वो 10 जून की बजाय अपनी माँ के पास जाने वाले हैं। उनकी माँ विदेश में है, प्रियंका गांधी भी विदेश में है, तो इसलिए वो लौट कर आएंगे 18 जून को। कांग्रेस के ये दोनों नेता इस बैठक में नहीं आएंगे। कांग्रेस अपना कोई प्रतिनिधि भेजेगी, किसे भेजेगी ये बाद में तय करेगी। अब आप देखिए, ये सब होता रहा और उसके अलावा सीपीएम ने कहा, सीताराम येचुरी ने फ़ोन करके कहा कि भाई हमारे लिए 12 जून की तारीख जो है ठीक नहीं है, उस समय हमारे लिए आना मुश्किल होगा। लेकिन nitishkumar इस मुद्दे पर कुछ नहीं बोले। उनको लग रहा था, आप देखिए कैसे गलतफहमी पैदा होती है। कांग्रेस पार्टी ने नीतीश कुमार को ये काम दिया क्यों? कांग्रेस पार्टी को पता है कि ऐसी दो तीन पार्टियां हैं जो कांग्रेस पहल करे तो शायद वो रिस्पॉन्ड न करे, इसलिए किसी और के जरिए अगर इस बैठक की पहल कराई जाए तो शायद वो आ जाए। वही दो पार्टियां हैं, टीएमसी और आम आदमी पार्टी। दोनों को लेकर अभी तक कोई निश्चित आश्वासन नहीं आ पाया है। और दूसरी तरफ जो विपक्षी दल बाकी हैं, जो कांग्रेस के साथ गठबंधन में नहीं रहे या चुनाव नहीं लड़े हैं या जो अभी तक साथ नहीं आए हैं, उनमें से किसी को लाने में nitishkumar नाकाम रहे हैं। बड़ी दोस्ती जताकर वो उड़ीसा गए थे और नवीन पटनायक से मिले, कहा हम पुराने दोस्त हैं, मिलते रहते हैं और कोरोना में मिल नहीं पाए थे इसलिए मिलने आए थे। नवीन पटनायक ने वहीं टके सा जवाब दे दिया। उन्होंने कहा वो किसी विपक्षी एकता में शामिल नहीं होंगे। और अगले दिन दिल्ली आए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले और उसके बाद उन्होंने उड़ीसा के प्रोजेक्ट के बारे में कहा कि ये जो है 2026 में मुझे उम्मीद है कि प्रधानमंत्री इसका उद्धार करेंगे। तो नरेंद्र मोदी को 2024 में आता हुआ देख रहे हैं, ये नवीन पटनायक ने बड़ा स्पष्ट कर दिया। अब nitishkumar को ये गलतफहमी हो गई थी कि वो इस पूरी विपक्षी एकता के संयोजक हैं, वो जो कहेंगे वो सबको मानना पड़ेगा। तो इसलिए उन्होंने तारीख तय कर दी, किसी से पूछा नहीं। उनको लगा कि मैंने तारीख तय की है तो सबको आना पड़ेगा। सबने एक एक करके जो है असमर्थता जताने की कोशिश की। असमर्थता भी सीधे नहीं जताई, इस तरीके से जताई कि हमारा प्रतिनिधि जाएगा। nitishkumar कुछ नहीं बोले, कांग्रेस की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई नहीं बोले। उससे पहले जो है एम के स्टालिन ने कहा तब कुछ नहीं बोले, सीताराम येचुरी ने कहा तब नहीं बोले, और भी किसी पार्टी ने कहा हो तो पता नहीं। तब तक nitishkumar के मुंह से कोई शब्द नहीं निकला कि उनकी क्या राय है। अब जब 12 तारीख की मीटिंग रद्द हो गई है या कहें कि स्थगित हो गई है और 23 को हुई है, 23 के बारे में भी कहा जा रहा है कि उन्होंने सबसे राय मशविरा नहीं किया। केवल ये देखा कि कांग्रेस पार्टी ने कहा 20 तारीख के बाद बैठक हो तो मल्लिकार्जुन खड़गे शामिल हो सकते हैं। अब सवाल ये है कि ये ये सीधा सीधा संदेश कांग्रेस पार्टी का है कि आप अपने को मालिक मत समझिए। आपको एक छोटा सा काम दिया है, आप इस गलतफहमी में मत रहिए कि आप विपक्षी एकता के सूत्रधार हैं। कांग्रेस खास तौर से कर्नाटक विधानसभा का चुनाव जीतने के बाद नहीं चाहती ये कि किसी और के हाथ में पहल हो, किसी और को श्रेय मिले विपक्षी एकता का। इसलिए nitish kumar के साथ अभी और बुरा होने वाला है। आप देखिए तेईस की बैठक होती है कि नहीं होती है पता नहीं, लेकिन ये जताने की कोशिश है, कम से कम जो सामने हैं उनकी तो बात कर ही सकते हैं। उनमें Congress party, DMK, CPM, Mamata Banerjee, Aam Aadmi party, इन पार्टियों ने बड़ा स्पष्ट कर दिया है कि हमारी अपनी हैसियत nitish kumar से बड़ी है। हम तय करेंगे कि कब और कैसे बैठक होगी, हम तय करेंगे कि हम किसको भेजेंगे, हमारी पार्टी का मुखिया आएगा या कोई और आएगा। अब nitish kumar ने कहा है कि देखिए अगर पार्टी का मुखिया नहीं आता है तो ये हमें मंजूर नहीं होगा। तो हुजूर आपकी हैसियत क्या है, आप हैं कौन ये तय करने वाले कि कौन नहीं आएगा तो आपको ये मंजूर नहीं होगा? ये भूमिका आपको दी किसने, ये अधिकार आपको किसने दिया कि आप तय करें कि अगर कांग्रेस पार्टी से पार्टी अध्यक्ष के बजाय कोई मुख्यमंत्री आएगा तो आप उसको स्वीकार नहीं करेंगे, या डीएमके अपना कोई प्रतिनिधि भेजेगी तो आप स्वीकार नहीं करेंगे, या ममता बनर्जी अपना कोई प्रतिनिधि भेजेंगी तो आप स्वीकार नहीं करेंगे। ये बोलने का अधिकार, ये तय करने का अधिकार अभी तक विपक्षी दलों ने nitish kumar को दिया नहीं है। सिर्फ उनको एक फैसिलिटेटर के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है कि आप सबको फ़ोन कीजिए और तय कीजिए और एक बैठक की जगह और तारीख तय कीजिए। उसमें भी वो नाकाम रहे हैं, उसमें भी सबसे राय नहीं की, इस वजह से बारह तारीख की बैठक को टालना पड़ रहा है कि अगर सबसे बात की होती तो बारह तारीख तय न होती बैठक के लिए। देखिए कुछ पार्टियां हैं जो कांग्रेस पार्टी के साथ चुनाव लड़ चुकी हैं या अलायंस में हैं, डीएमके है, आरजेडी है, जेएमएम है, उसके अलावा एनसीपी है और सीपीएम है। इनके साथ कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ चुकी है, अलायंस में है या यूपीए में है, जैसे सीपीएम यूपीए में नहीं है, लेकिन बंगाल में, त्रिपुरा में दोनों जगह कांग्रेस पार्टी सीपीएम के साथ मिलकर चुनाव लड़ चुकी है। इसी तरह से जेएमएम के साथ सरकार चला रही है झारखंड में, एनसीपी के साथ महाराष्ट्र विकास आघाड़ी बनी हुई है, डीएमके के साथ सत्ता में है तमिलनाडु में। तो इसमें nitish kumar की कोई भूमिका नहीं है। nitish kumar की जो भी भूमिका हो सकती थी या हो सकती है वो ऐसे दलों को साथ लाने की जो कांग्रेस के नाम पर भड़कते हैं या चढ़ते हैं या जो कांग्रेस के साथ नहीं हैं।
ऐसा कोई दल, फिर कह रहा हूँ, आने को तैयार नहीं हुआ है nitish kumar के इन तमाम दौरों के बावजूद। और टीएमसी और आम आदमी पार्टी ने अभी तक खुले तौर पर स्पष्ट नहीं किया है कि वो बैठक में आएंगे या नहीं आएंगे। आएंगे तो उनका मुखिया यानी अरविंद केजरीवाल और ममता बनर्जी आएंगी या उनका कोई प्रतिनिधि आएगा। उसके उलट आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी अब अपने साथियों की संख्या बढ़ाने की कोशिश कर रही है। रविवार को आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू और अमित शाह की बैठक हुई है। उसके अलावा कई और पार्टियों से भारतीय जनता पार्टी बात कर रही है। संभावना इस बात की भी है कि अकाली दल से फिर नाता जुड़ जाए bjp का। तो bjp एनडीए का विस्तार करने की कोशिश कर रही है। जो पार्टियां उसके साथ नहीं हैं आज, उनको साथ लाने की कोशिश कर रही है। दूसरी तरफ विपक्ष जो मिलकर हराना चाहता है bjp को, वो अभी अपनी रणनीति ही नहीं तय कर पा रहा है कि कौन-कौन पार्टियां साथ होंगी, कौन कितनी दूर तक साथ चलेगा। क्योंकि आप देखिए कि दो पार्टियों ने तो बड़ा स्पष्ट रूप से कहा है, ममता बनर्जी की टीएमसी ने और समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव ने बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा है कि अगर विपक्षी एकता होनी है तो कांग्रेस को चाहिए कि हमारे राज्य में जो है bjp से लड़ने का जिम्मा हमारे ऊपर छोड़ दे। यानी एकता की, विपक्षी एकता की शर्त यह है कि पश्चिम बंगाल में कांग्रेस चुनाव न लड़े और Uttar Pradesh में न लड़े। और उधर कांग्रेस ने ये घोषणा कर दी है, कर्नाटक के विधानसभा चुनाव के बाद कांग्रेस का हौसला बढ़ा हुआ है। विपक्षी दल, बाकी दल जो है कांग्रेस के साथ जो आने को तैयार हैं या हो सकते हैं, उनका कहना है कि कांग्रेस को 200 सवा दो सौ से ज़्यादा सीटों पर नहीं लड़ना चाहिए, बाकी सीटें क्षेत्रीय दलों के लिए छोड़ देना चाहिए। कांग्रेस ने घोषणा की है कि वो साढ़े तीन सौ से कम सीटों पर नहीं लड़ेगी, यानी साढ़े तीन सौ सीटों पर लड़ने का फैसला कांग्रेस पार्टी ने कर लिया है। तो अब बाकी दलों के लिए कितनी सीटें बचती हैं? एक सौ सत्तानवे। इसमें पूरा देश है बाकी का, जहां जहां कांग्रेस नहीं लड़ेगी वहां क्षेत्रीय दलों के लिए लड़ने के लिए। तो इस शर्त पर कोई समझौता हो पाएगा, कोई विपक्षी एकता हो पाएगी? इसका कम से कम अभी आज तो इसकी संभावना नहीं दिखती। राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं होता, किसी भी चीज़ के बारे में ये नहीं कह सकते कि ये असंभव है, ये हो ही नहीं सकती है। हर चीज़ संभावना के दायरे में होती है, लेकिन जब संभावना के दायरे की हम बात करते हैं तो एक व्यवहारिकता भी होती है, एक तथ्यात्मक और ज़मीनी हकीकत की भी बात होती है कि क्या हो सकता है। इसलिए दो तीन बातें बड़ी स्पष्ट हैं। nitish kumar को ये गलतफहमी से बाहर आ जाना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी ने उन्हें विपक्षी एकता का संयोजक बना दिया है।
ये भी कि उनके पास कोई विशेष अधिकार है विपक्षी एकता को लेकर। तीसरी बात, कांग्रेस पार्टी नेतृत्व जो है, चाहे विपक्षी एकता की पहल का हो या विपक्षी एकता का, नेतृत्व तो अपने हाथ में रखना चाहती है। वो ये परसेप्शन भी नहीं बनने देना चाहती कि किसी और को इसका श्रेय मिले कि वो विपक्षी एकता करा रहा है या उसके जरिए विपक्षी एकता संभव हो सकती है। ये अधिकार किसी को देने के लिए कांग्रेस पार्टी आज की तारीख में तैयार नहीं है। तो ये बात लेकिन nitish kumar को अभी तक समझ में नहीं आ रही है। उनको लग रहा है कि उनको बहुत बड़ा जिम्मा मिल गया है और सारे देश का जो है बोझ उनके कंधों पर आ गया है। दरअसल उनके कंधों पर कोई बोझ नहीं है, ये उनकी गलतफहमी है। ये ओढ़ा हुआ जो अधिकार है वो ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है। सिर्फ तारीख के मसले पर उनकी किसी ने सुनी नहीं। और 23 जून की बैठक अगर एक बार और टल गई तो nitish kumar की हैसियत और घट जाएगी। विपक्षी दलों में कोई भी पार्टी nitish kumar की पहल को लेकर उत्साहित नज़र नहीं आ रही है। अब nitish kumar एक राज्य के, बड़े राज्य के मुख्यमंत्री हैं, वो किसी से मिलने जाएंगे तो मिलने से तो मना नहीं कर देगा। तो उस मिलने को अगर nitish kumar ये समझें कि हमारी वजह से ये जो है साथ आ रहे हैं, तो इससे बड़ी गलतफहमी, इस-, इससे बड़ी नासमझी उनकी और क्या हो सकती है। तो विपक्षी एकता की खिचड़ी देखिए पकते पकते पकती है या कच्ची ही रह जाती है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।